जय हिंद प्यारे दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का एक और नई वीडियो में। सो दोस्तों, IDBI Bank की तरफ से जूनियर असिस्टेंट मैनेजर के लिए नई भर्ती का Official Notification जारी कर दिया गया है। तो आइए दोस्तों देखते हैं नोटिफिकेशन में क्या-क्या देखने को मिल सकता है। दोस्तों इस नोटिफिकेशन को आप IDBI Bank की ऑफिशियल वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं। उस वेबसाइट का लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। इसके बाद यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा IDBI Bank, यहाँ पे दिया है एडमिशन टू IDBI PGDBF 2024-25। इसके बाद दोस्तों इस फॉर्म की हम अप्लाई डेट की बात करें तो 12/2/2024 से लेकर 26/2/2024 के बीच में इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद नीचे यहाँ पे आपको जोन वाइज और स्टेट वाइज दोस्तों वैकेंसीज देखने को मिल जाएगी कि किस स्टेट के लिए दोस्तों यहाँ पे वैकेंसीज निकाली गई है। तो इसको दोस्तों आपको नोटिफिकेशन में रीड कर लेना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको टेंटेटिव वैकेंसीज देखने को मिल जाएगा 2024-25 का। इसके बाद यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा एसेंशियल क्वालिफिकेशन। तो यहाँ पे दोस्तों अगर आपके पास कोई भी यहाँ पे ग्रेजुएशन की डिग्री है तो आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद एज यहाँ पे दिया गया है 31/1/2024 तक काउंट किया जाएगा और मिनिमम एज 20 से लेकर 25 ईयर तक इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे दिया है date of online test tentative, तो यहाँ पे 17 मार्च 2024 को आपका पेपर करा दिया जाएगा। इसके बाद नंबर ऑफ वैकेंसी यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। तो टोटल पोस्ट यहाँ पे 500 दिया गया है। यहाँ पे कैटेगरी वाइज आपको सीट देखने को मिल जाएगी। तो जनरल का 203 सीट, एससी का 75 सीट, एसटी का 37 सीट, ईडब्ल्यूएस का 50 सीट और ओबीसी का 135 सीट देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पीडब्ल्यूडी के लिए यहाँ पे सीट देखने को मिल जाएगा। इसके बाद यहाँ पे बोर्ड टाइमलाइन देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे 31 जनवरी 2024 तक यहाँ पे जो आपका डेट ऑफ बर्थ है वो दोस्तों काउंट किया जाएगा। इसके बाद 12 फरवरी 2024 से लेकर 26 फरवरी 2024 के बीच में इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं और 17 मार्च 2024 को यहाँ पे आपका जो एग्जाम है वो दोस्तों करा दिया जाएगा। इसके बाद नीचे यहाँ पे आपको एसेंशियल एजुकेशनल क्वालिफिकेशन देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे दिया candidate should be graduate from any discipline from a university recognised by government of India. तो यहाँ पे दोस्तों आपके पास कोई भी ग्रेजुएशन की डिग्री है तो इस पोस्ट के लिए दोस्तों आप अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे आपको एज एलिजिबिलिटी देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे 20 ईयर से लेकर 25 ईयर तक इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पे डेट जो काउंट किया जाएगा वो दोस्तों 31/1/1999 से लेकर 31/1/2004 के बीच में आपका जन्म होना चाहिए। इसके बाद यहाँ पे आपको कैटेगरी वाइज एज रिलैक्सेशन देखने को मिल जाएगा। तो एस सी एस टी को 5 साल एज रिलैक्सेशन देखने को मिल जाएगा और ओबीसी को 3 साल। इसके बाद पीडब्ल्यूडी को यहाँ पे 10 ईयर एज में रिलैक्सेशन यहाँ पे मिल जाएगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे दिया है non refundable application fees and postage charge. इसके बाद दोस्तों यहाँ पे दो सौ रुपये S C S T P W D का यहाँ पे एग्जामिनेशन फीस लगने वाला है और एक हज़ार रुपये यहाँ पे ऑल अदर स्टूडेंट को यहाँ पे फीस लगने वाला है, जैसे E W S, O B C और जनरल वालों के लिए यहाँ पे एक हज़ार फीस लगाया गया है।
अब दोस्तों यहाँ पे आपको एग्जामिनेशन सिलेबस और एग्जाम पैटर्न देखने को मिल जाएगा। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा logical reasoning data analysis and interpretation 60 question 60 marks. इसके बाद दिया इंग्लिश लैंग्वेज 40 क्वेश्चन 40 मार्क्स। इसके बाद क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड मैथ की बात करें तो 40 क्वेश्चन 40 मार्क्स। इसके बाद दिया है general economy banking awareness 60 question 60 marks. तो टोटल यहाँ पे नंबर ऑफ क्वेश्चन 200 यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा और 200 मार्क्स का यहाँ पे आपका पेपर देखने को मिल जाएगा। टोटल टाइमिंग दोस्तों आपको 2 घंटा दिया जाएगा एग्जाम में। इसके बाद यहाँ पे पेनल्टी फॉर रॉन्ग आंसर देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे दोस्तों अगर आपका एक क्वेश्चन गलती रहता है तो 0.25 मार्क्स यानी वन बाई फोर्थ मार्क्स यहाँ पे काट लिए जाएंगे। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे दिया है subject to availability to minimum number applicant the online test would be held a part baller. तो यहाँ पे दोस्तों हर एक स्टेट के लिए दोस्तों यहाँ पे एग्जामिनेशन सेंटर जारी कर दिया गया है। जो दोस्तों आपके नियर अबाउट एग्जाम सेंटर पड़ता है उसको दोस्तों आपको फॉर्म में अप्लाई कर देना है। इसके बाद दोस्तों नीचे यहाँ पे आपको डॉक्यूमेंट से रिलेटेड देखने को मिल जाएगा इन्फॉर्मेशन। तो यहाँ पे दोस्तों दिया है एजुकेशनल क्वालिफिकेशन। तो आपके पास दोस्तों हाई स्कूल एंड इंटरमीडिएट का आपके पास मार्कशीट होनी चाहिए। इसके बाद आपके पास ग्रेजुएशन का all semester and year wise आपके पास दोस्तों रिजल्ट, प्रोविजनल डिग्री और मार्कशीट यहाँ पे होनी चाहिए। इसके बाद दोस्तों अगर आप एस सी, एस टी और O B C, E W से हैं तो आपके पास दोस्तों यहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट का यहाँ पे कास्ट सर्टिफिकेट होना चाहिए। यहाँ पे दोस्तों नोटिफिकेशन में मेंशन किया गया है central government format only the certificate must. तो यहाँ पे दोस्तों S C, S T, O B C और ई डब्ल्यू एस वाले जो स्टूडेंट है उनके पास सेंट्रल का यहाँ पे कास्ट सर्टिफिकेट होना चाहिए। दोस्तों आप सेंट्रल का कास्ट सर्टिफिकेट बनवा सकते हैं, उसका फॉर्मेट दोस्तों आपको ऑनलाइन डाउनलोड करना पड़ेगा। इसके बाद यहाँ पे दिया है फोटो आइडेंटिटी। तो यहाँ पे दोस्तों आपके पास इनमें से कोई भी एक आपके पास आइडेंटिटी प्रूफ होनी चाहिए, जैसे PAN card, passport, driving licence, voter ID card, bank passbook with photograph, Aadhaar card यहाँ पे आपके पास होना चाहिए। तो बस दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। मैंने नोटिफिकेशन को स्टेप बाय स्टेप एक्सप्लेन कर दिया है। उम्मीद करते हैं कि दोस्तों वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।